Hello guys, this side Nikki और आप देख रहे हैं अपना YouTube channel I Q students point. So guys, हमारी जो नेक्स्ट यूनिट है, तो नेक्स्ट जो हमें क्लास कंटिन्यू करनी है वो है हमारा हिंदी साहित्य का इतिहास आदिकाल, जिसमें आज की क्लास में हम आदिकाल, काल विभाजन एवं नामकरण पढ़ेंगे। आगे का जो है रसो साहित्य, धार्मिक साहित्य, लौकिक साहित्य थोड़ा सा डीपली है, तो इसको हम नेक्स्ट क्लास में कंटिन्यू करेंगे। ठीक है, सो लेट्स स्टार्ट। इसमें हम जो पढ़ेंगे, प्रस्तावना पढ़ेंगे, आदिकाल का विभाजन, नामकरण, उसकी परिस्थितियाँ कि पॉलिटिकल, इकोनॉमिकल, सॉरी रिलीजियस पर्पस से किस तरीके से रखा गया, सोशल पर्पस से उसको किस तरीके से रखा गया और साहित्यिक पर्पस से क्या बताया गया है। ठीक है, तो जी आते हैं प्रस्तावना पे। साहित्य मानव समाज के विविध भावों एवं नित नवीन रहने वाली चेतना की अभिव्यक्ति है। किसी काल विशेष के साहित्य की जानकारी से तदयुगीन मानव समाज को जाना जा सकता है। देखो जी, इसमें जो है ना प्रस्तावना में ये बताया गया है कि ए आदिकाल, पुराना टाइम एक ऐसा प्रोसेस होता है जिसकी हेल्प से हम हर एक इंसान को जान सकते हैं, हर एक इंसान के पास्ट में क्या हुआ या फिर समाज कैसा था या फिर बहुत सारी चीज़ें कैसी रह चुकी हैं, हिस्ट्री में क्या हुआ। जैसे हम जानते हैं कि हड़प्पा, मोहनजोदाड़ो या हड़प्पन सिविलाइजेशन ले लीजिए, या फिर और पीछे जाएं सबसे पहली सिविलाइजेशन जो इजिप्शियन वाली थी हमारी मेसोपोटामिया, उसको ले, तो वो सब कुछ हमें आदिकाल से ही पता लगता है। ये सिद्धांत इस बात की आवश्यकता पर बल देता है कि साहित्य के प्रेरक तत्व के रूप में हम युगीन परिवेश को अवश्य जान लें। शुद्ध हिंदी लिखी हुई है, नॉर्मल तरीके से समझते हैं। इन्होंने बोला है कि ये जो काल होता है ये हमें हमारे इतिहास के बारे में बताता है कि हमारे इतिहास में क्या हो चुका था, क्या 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 चीज़ें ऐसी थी जो अब के टाइम पे, प्रेजेंट के टाइम पे या फिर फ्यूचर में इफ़ेक्ट कर सकती हैं, या बहुत सारी चीज़ें। ठीक है, आदिकाल का विभाजन पर आते हैं। हिंदी साहित्य के प्रारंभ से लेकर अब तक के विकास की विभिन्न प्रवृत्तियाँ, रचनाएँ, कृतिकारों और उनकी विशेषताओं की जानकारी आवश्यक है। देखो, मैंने पिछली क्लास में आप लोगों को ये पढ़ाया था कि हिंदी भाषा, जो हिंदी भाषा का उद्भव हुआ वो संस्कृति से ही हुआ। ठीक है, संस्कृति एक लैंग्वेज है, संस्कृत एक लैंग्वेज है, सॉरी, संस्कृत से ही हिंदी भाषा का उद्भव हुआ, जिससे अपभ्रंश, अवहट्ठ, पाली, ब्रज, ये सब कुछ भाषाएं निकल कर सामने आई। ठीक है, हिंदी बहुत तरीके की होती है, तो इसके अंदर हम हिंदी का आदिकाल पढ़ेंगे कि हिंदी किस तरीके से, मतलब हिंदी को किस तरीके से डिवाइड किया गया। इसके अंदर हम भक्ति काल को भी थोड़ा सा ध्यान में रखेंगे क्योंकि भक्ति काल इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, जिसमें आपने दोहे वगैरह पढ़े हैं अपने ट्वेल्थ में हिंदी में, ठीक है, कि वो वाला काल है। साहित्य में सदा एक जैसी प्रवृत्तियाँ नहीं रहती हैं, परिस्थितियों के अनुसार साहित्य की प्रवृत्तियाँ भी बदल जाती हैं, ठीक है। संस्कृत भाषा अगर देखी जाए तो बहुत ज़्यादा बोली जाती थी, बट टाइम चेंज हुआ तो अब संस्कृत छोड़ो, हिंदी छोड़ो, इंग्लिश ही बोली जाती है। नॉर्मली इंग्लिश में मैं भी आपको पढ़ा रही हूँ तो मैं काफ़ी ज़्यादा वर्डिंग्स इंग्लिश की यूज़ कर रही हूँ। इट्स कॉमन कि आप लोगों को वो समझ ही तब आएगा जब मैं आपसे हिंदी इंग्लिश मिक्स करके बात करूँ। तो इन्होंने भी यही बोला कि वक्त के साथ परिस्थिति, परिस्थितियाँ होती हैं सिचुएशन, सिचुएशंस के साथ जो है वो हिंदी भाषा में बदलाव आते रहेंगे और आते रहे भी हैं। साहित्य के इतिहास का अध्ययन प्रत्येक समय की परिस्थितियों और प्रवृत्तियों के आधार पर उसे विभाजित करके किया जा सकता है, ठीक है। हिंदी साहित्य का सर्वप्रथम प्र, प्रमाणिक और व्यवस्थित इतिहास प्रस्तुत करने का श्रेय आचार्य रामचंद्र शुक्ल को जाता है, ठीक है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल, अगर आपके पास ट्वेल्थ में हिंदी थी तो आपकी क्षितिज बुक थी एक, उसके अंदर इनका एक चैप्टर है आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का, और इन्होंने ही साहित्य, हिंदी साहित्य का उद्भव किया सर्वप्रथम। इन्होंने विभाजित करा है वीर गाथा काल इतने से इतने सेंचुरी तक का, पूर्व मध्यकाल, उत्तर मध्यकाल, आधुनिक काल, ठीक है। आदि काल में भी आधुनिक काल आया कि एक वक्त ऐसा आया कि लोगों ने वो पर्टिकुलर लैंग्वेज ऑप्ट कर ली, चूज़ कर ली कि हाँ जी अब हम इसको ही बोलेंगे, अब हम पीछे वाले लैंग्वेजेस पर इतना फोकस नहीं करेंगे। आधुनिक काल को उन्होंने गद्य काल भी कहा, ठीक है। अगर याद हो तो आपने ट्वेल्थ में हिंदी में गद्य और पद्य अलग अलग दो पढ़े होंगे पार्ट्स, ठीक है। तो ये वाला गद्य काल जो होता है जिसके अंदर आपका सारी चीज़ें एक दोहे के रूप में या फिर बहुत छुपे हुए तरीके से रखी जाती हैं, ठीक है, दोहे बना बना कर रखी जाती है। एग्जाम्पल कबीर का एक फेमस दोहा तो आपने सुना ही होगा, काल करे सो आज कर, आज करे सो अब, पल में परलय होएगी बहुरी करेगा कब। मतलब कबीर जी इसके अंदर ही बताना चाह रहे हैं कि हम सबके पास वक्त जो है वो बहुत कम है, समय बहुत कम है, इसलिए जो काम हमें कल करना है वो हम आज ही कर लें तो ज़्यादा बेहतर होगा। इसलिए कहा जाता है कि कल कभी नहीं आती है, कि जो काम हम ये कह रहे हैं कि हाँ जी कल कर लेंगे तो वो काम हम अभी ही कर लें तो उसकी स्टार्टिंग भी हो जाएगी और उसका अच्छा भी रहेगा, उसे आज कर लो। इसके अलावा उन्होंने आगे ये बोला कि पल में परलय होएगी बहुरे करेगा कब, कि उन्होंने बोला कि पल में क्या हो जाए क्या नहीं, कब क्या कुछ भी हालात बन सकते हैं, तो उस चीज़ का इंतज़ार ना करते हुए उस काम को तू कब करेगा, वो सवाल कर रहे हैं, ठीक है। तो अब वो टाइम आया, फिर ये वाला टाइम आधुनिक काल में इस टाइम पे आपको पढ़ाया जाता है। जो कबीर ने इतने साल पहले ये सारी चीज़ें लिखी, वो आपको आज के टाइम पर भी पढ़ाई जाती है, क्योंकि कबीर के दोहे ले लो, रहीम के ले लो, किसी के भी ले लो, इनके दोहे आज की लाइफ से बहुत ज़्यादा रिलेटेबल माने जाते हैं। तो इसलिए इन्होंने यहाँ पर चार पार्ट्स में हमारी हिंदी साहित्य को डिवाइड कर दिया है आदि काल के अंदर। ये इंपॉर्टेंट है, आप इसको लिख लीजिएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। रीतिकाल में भक्ति और रीति संबंधी रचनाकारों के अतिरिक्त वीर रस के भी अन्य काव्य प्राप्त होते हैं, ठीक है। वीर रस के भी बहुत सारे हैं। वीर गाथा काल, आदि काल की रचनाएं जो उसमें आती हैं, इसमें गा गा कर भी लोग अपने पर्सपेक्टिव को रिप्रेजेंट करते थे, ठीक है। जैसे वो गांव-गांव जाके गाते थे या कभी स्टेज शो रख लिए, कुछ कर लिए, वैसे दिखा दी, नाटक दिखा दिए, उसमें बता दिया, वो सारी चीज़ें। ओके, आगे बढ़ते हैं। आदिकाल का नामकरण कैसे हुआ? हिंदी साहित्य के आदिकाल के नामकरण के संबंध में अलग-अलग नाम सामने आते हैं, किसी एक का पता नहीं लग पाता कि इसने हिंदी का, हिंदी साहित्य का नामकरण करा। इस संबंध में विचार रखने वाले आचार्य रामचंद्र शुक्ल, डॉक्टर राजकुमार वर्मा, सॉरी रामकुमार वर्मा, राहुल सांकृत्यायन, आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी, बहुत सारे ये बड़े-बड़े लेवल के जो हिंदी साहित्यकार हैं, इन सब का नाम आता है। इन सबको तो आपने कहीं ना कहीं सुना ही होगा। हालांकि आप अब वाले जो आप सब स्टूडेंट्स हैं वो मोबाइल में ज़्यादा फोकस रखते हैं कि बुक्स को इतना पढ़ना अच्छा नहीं समझते हैं, बट अगर आपको ज़्यादा दूर नहीं, आपकी ट्वेल्थ में ही अगर मैं बोलूँ तो हिंदी में ये सभी फिलोसफर्स मौजूद थे, सभी साहित्यकार मौजूद थे, जिन्होंने अपने अपनी थॉट्स को दिया है, अपने अकॉर्डिंग कोई ना कोई कहानियाँ बताई हैं या दोहे दिए हैं। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने इस युग का नामकरण वीर गाथा काल किया था, ठीक है, सॉरी है। शुक्ल जी ने निम्नलिखित बारह रचनाओं के आधार को मानकर इस काल को वीर गाथा काल बोला। विजयपाल रासो, हम्मीर रासो, कीर्तिलता, कीर्ति पताका, खुमान रासो, बीसल देव रासो, पृथ्वीराज रासो, जयचंद्र प्रकाश, जय मयंक जस चंद्रिका, परमाल रासो, खुसरो की पहेलियाँ, विद्यापति की पदावली। ये बारह के बारह नाम आपको टिप्स पर होने चाहिए, इनमें से कोई भी एक नाम आप नहीं भूल सकते हैं। आगे पीछे लिख लो तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, पर लिखने ज़रूरी हैं। इस संबंध में उन्होंने हिंदी साहित्य के इतिहास में लिखा, इनकी बारह पुस्तकों की दृष्टि से आदिकाल का लक्षण, निरूपण और नामांकरण, नामकरण हो सकता है। इनमें से तीन विद्यापति पदावली, खुसरो की पहेलियाँ और बीसल देव रासो को छोड़कर सभी ग्रंथ वीर गाथात्मक हैं, ठीक है। आदिकाल का नाम वीर गाथात्मक काल भी रखा जा सकता है। तो इन्होंने बोला कि विद्यापति की पदावली, खुसरो की पहेलियाँ और बीसल देव को छोड़कर बाकी सभी आदिकाल में आते हैं। शुक्ल जी द्वारा गिनाई गई इन रचनाओं में से अधिकांश नोटिस मात्र हैं। इस प्रकार शुक्ल जी द्वारा जिन ग्रंथों के आधार पर आदिकाल का नामकरण वीर गाथा काल किया गया वो बिल्कुल खत्म हो चुका है। विलुप्त का मतलब होता है गायब हो जाना, खत्म हो जाना। डॉक्टर राम कुमार वर्मा ने हिंदी साहित्य के आदिकाल की कला विधि से 750 से थर्टीन सेंचुरी तक का मानकर उन्होंने टू पार्ट्स में डिवाइड कर दिया। संधि काल डिवाइड करा, संधि काल में दो भाषाएँ, दो धर्म, संधि युग रखा, ठीक है, जिसमें अपभ्रंश साहित्य को इम्पोर्टेंस दी जाती है। चार करण काल नाम वीर गाथा काल की भांति ही संतोष है, क्योंकि इस रूप में भीतर गिनाई गई चरणों की रचनाएँ अप्रमाणिक एवं परवर्ती है। अब इस बात को समझो, इन्होंने बोला कि हम इस टाइम पीरियड में ना चारण काल भी वीर गाथा काल को नाम दे सकते हैं, ठीक है। अब वीर गाथा काल को हमने आदि काल का दूसरा नाम दिया है, तो इस चीज़ को पूरे चैप्टर में, पूरी वीडियो में आपको याद रखना है। राहुल ने कहा कि हिंदी के इस युग को सिंध सामंत युग कहा जा सकता है। प्रस्तुत नामकरण बहुत दूर तक तत्कालीन साहित्यिक प्रवृत्तियों को स्पष्ट भी करता है। मतलब इन्होंने बोला कि जो ये नाम दिया गया है ना, ये नाम बहुत दूर की बात को डिस्क्राइब भी करता है। ऐसा नहीं है कि हमने ऐसे ही नाम दे दिया इसको, कुछ सोचकर ही नाम रखे गए। आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी ने बोला कि हिंदी साहित्य के इस प्रारंभिक काल को आदि काल कहना ही उपयुक्त होगा। उनका ये नामकरण भी सर्वथा दोष रहित नहीं है। आदिकाल नाम भी भ्रामक धारणा उत्पन्न करता है। इस नाम से ये लगता है कि काल स्वतंत्र रूप से विकसित होने वाले पूर्ववर्ती परंपराओं और काव्य रूढ़ियों से मुक्त सर्वथा एक नवीन साहित्य काल है। अब इसको थोड़ा सा नॉर्मल हिंदी में समझते हैं। इन्होंने बोला कि हिंदी साहित्य को आदिकाल कहना ही बिल्कुल उचित होगा, मतलब बिल्कुल ठीक होगा। इसका नाम हम इसको आदिकाल इसलिए देंगे क्योंकि ये अपने आप में ही अपने आप को डिस्क्राइब कर रहा है कि मैं आदिकाल हूँ, मैं एक ऐसा टाइम हूँ जिसने हर चीज़ को संभाल के रखा, जिसने हर चीज़ को बताया, जो इंसान की रियलिटी को डिस्क्राइब कर रहा है। कबीर का दोहा मैंने अभी आपको एग्जाम्पल दिया, हज़ारी प्रसाद द्विवेदी की कोई भी एक चैप्टर कहानी कोई भी निकाल कर आप पढ़ लो, ठीक है। प्रेमचंद का अगर हम, प्रेमचंद हालांकि बहुत आगे के टाइम 1900 के टाइम का जो लास्ट टाइम पीरियड है आदिकाल में, उस टाइम के हैं, बट आप उनका भी ले सकते हो। उन्होंने हमेशा रिलेटेबल पोएम्स लिखी हैं, रिलेटेबल चैप्टर्स लिखे हैं। प्रेमचंद के फटे जूते, उससे कोई ना कोई सीख मिली, और भी प्रेमचंद की बहुत सारी कहानियाँ। तो हज़ारी प्रसाद द्विवेदी की बात बिल्कुल ठीक यहाँ पर मानी गई है, ठीक है। इसके साथ आपके क्या पर्सपेक्टिव है कि आपको कौन सा ज़्यादा बेस्ट लगा, हज़ारी द्विवेदी का, राहुल का या ऊपर वालों का, वो मुझे आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अब आते हैं आदिकाल की परिस्थितियों में। पॉलिटिकल सिचुएशन मैं आपको बताती हूँ। देखो जी, उस टाइम की पॉलिटिकल सिचुएशन यहाँ पर ये समझ लो कि हर्षवर्धन का जो साम्राज्य था वो ख़त्म हुआ, उसके बाद राजपूत आए, राजपूतों का भी समझो ऑलमोस्ट ख़त्म ही हुआ। ट्वेल्थ सेंचुरी आ गई तो फिर हमारे सल्तनत आ गई, ठीक है। ट्वेल्थ सेंचुरी में मोहम्मद गौरी ने मुल्तान पर अधिकार कर लिया। फिर पृथ्वीराज की, पृथ्वीराज जी हार गए और फिर उसके बाद पृथ्वीराज की हार के बाद गुजरात के स्वाधीन जैन कन्नौज राजाओं ने तब तक साहित्य और संस्कृति को अलाउद्दीन खिलजी के आक्रमण के कारण गुजरात में उसको आगे बढ़ाया, मतलब वहाँ तक रखा, ठीक है। क्योंकि नॉर्मली अगर हम एक पर्सपेक्टिव रखें पॉलिटिकल वाले पर्सपेक्टिव से, तो देखो अगर मैं पुराने लोगों की आपको बताऊँ ना, बात करूँ, तो यहाँ पर ये है कि अम, अ, ये रखा गया कि चाहे कोई भी उससे बिलोंग करते हों, कोई भी रिलीजन से बिलोंग करते हों, कुछ भी हो, चाहे सिख हो, हिंदू हो, मुस्लिम हो, क्रिश्चियंस हो, कोई भी हो, ठीक है ना। बट फारसी और संस्कृत, हिंदी, ये पर्टिकुलर तीन लैंग्वेजेस थी जो पुराने पुराने टाइम के लोग बोला करते थे, क्योंकि ये कॉमन था, लोग ये बोलते थे, ठीक है ना, इस वजह से। धार्मिक पर्सपेक्टिव देखते हैं, धार्मिक परिस्थितियों की दृष्टि से विचार किया जाए तो मुसलमानों के प्रवेश से पूर्व हिंदी प्रदेश में बौद्ध और हिंदी विचारधारा में संघर्ष चल रहा था। क्योंकि देखो अगर हम एक पर्सपेक्टिव मुस्लिम वाला रखें तो उर्दू और फारसी को बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट माना गया, और उसके बाद बाकी लोग जो यहाँ पर रहते थे वो संस्कृत बोलते थे, तो दोनों में थोड़ा सा प्रॉब्लम होता था, संस्कृत वालों को उर्दू समझने में, उर्दू वालों को संस्कृत समझने में। तो धार्मिक परिस्थिति यहाँ पर इस तरीके से बन पाई थी, ठीक है। बाकी यहाँ पर थोड़ा सा डिस्क्राइब किया गया है, ये आप पढ़ लीजिएगा। सामाजिक में आ जाओ, राजनीतिक और धार्मिक पर्सपेक्टिव को ही लेकर सामाजिक वाला मसला हुआ। हिंदू समाज आत्मसात करता रहा, नई नई जातियों का उद्भव होता रहा, और जो पुराने संगठन थे हिंदू समाज के वो ख़त्म होते गए, जो एक्चुअली में संस्कृत बोलते थे वो लोग ख़त्म होते गए। उसी के बाद फिर बाकी हिंदी बोलने वाले लोगों का उद्भव हुआ, लोगों ने अपने अकॉर्डिंग हिंदी बोलनी शुरू करी, किसी ने अपभ्रंश, किसी ने ब्रज, किसी ने पाली, कुछ कुछ। तो ब्राह्मणों की अनेक जातियों के समान क्षत्रियों की भी अनेक जातियाँ हो गई, बहुत सारी हो गई, ठीक है। छुआछूत को प्रश्रय मिल गया, राजपूत जाति पहली पंक्ति में आ गई, बहुत कुछ हुआ। उसी के पर्सपेक्टिव से समाज के अंदर यहाँ पर ये सारा प्रॉब्लम देखा गया हिंदी साहित्य को लेकर, ठीक है। साहित्यिक पर्सपेक्टिव आ जाओ, देखो थोड़ा सा मैं आपको इसको इस तरीके से बताऊंगी कि पढ़े लिखे तो लोग ज़्यादा नहीं थे, लेकिन नाटक से या किसी और तरीके से अपना अपना पर्सपेक्टिव लोग एक दूसरे को बता देते थे, ठीक है। अगर मैं साउथ की बात करूं तो साउथ में आपने ये बात नोट की होगी कि टेम्पल्स मैक्सिमम साउथ में है ओवरऑल इंडिया। वो इसलिए नहीं कि वहाँ पर नॉन मुस्लिम्स ज़्यादा थे, हिंदू ज़्यादा थे या फिर कोई और प्रजाति के लोग ज़्यादा थे, नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। बस एक एरिया, एक जगह, एक चीज़ें देखकर, वो सब जगह देखकर वो बना दिया गया। ऐसे तो अगर मैं हड़प्पा सभ्यता की बात करूँ आपसे, हड़प्पा सभ्यता नॉर्थ की साइड आप आ जाओ, सॉरी पश्चिम की साइड आ जाओ, ठीक है, वेस्ट की साइड, इधर की साइड पे क्या था, कुछ भी नहीं था। बट हड़प्पा के जो स्ट्रक्चर बने हुए थे कुछ थे, आज भी है ना, मौजूद हैं, आधा पाकिस्तान चला गया, आधा इस साइड आ गया। तो वो वाली चीज़ कि ऐसा नहीं है कि साहित्य को डिवाइड किया गया रिलीजन के अकॉर्डिंग, नहीं, साहित्य को डिवाइड किया गया जहाँ पर जो लोग जाता था वो वहीं पर उस चीज़ को बना देता था। ऐसे तो साहित्य सिर्फ टेम्पल्स को ही नहीं, बहुत सारी जो मीनारें बनी, मस्जिदें बनी, उनको भी डिस्क्राइब करता है, है ना। उन मस्जिद पे आप कोई बहुत पुरानी मस्जिदों में चले जाओ, अंदर जाओ, देख कर आओ, वहाँ पे उर्दू से अरबी से कुछ कुछ लिखा हुआ होता है, ठीक है। मंदिर में संस्कृत से दीवारों पर कुछ कुछ लिखा हुआ है। तो वो वाला है कि साहित्य ने इस तरीके से रोल अदा करा है अपनी हर चीज़ के अंदर, ठीक है। इसके अलावा हजारी प्रसाद द्विवेदी ने तीन प्रकार के बंधों का उल्लेख किया, दोहा बंद, पदधड़िया बंद और गैपन बंद, ठीक है। ये इसको ज़्यादा डीप जाने की ज़रूरत नहीं है, बस इसको ऊपरी ऊपरी याद रखो। जब आप आगे पढ़ोगे अपनी सेमेस्टर्स में तब आपको समझ आ जाएगा कि इन्होंने ये तीन चीज़ों को क्यों डिस्क्राइब किया है, ठीक है। तो निष्कर्ष में आप लोगों को मैंने प्रीवियस भी अगर आप कोई क्लास अटेंड कर रहे हो तो उसमें बताया है कि आप लोग अपने ही आंसर के दो दो लाइन्स उठाकर निष्कर्ष लिख दो, और अगर आप ये भी नहीं कर पा रहे हो तो आंसर तो ऑब्वियसली आपने ही लिखा है तो निष्कर्ष अपने पास से बना के लिख दो। आंसर राइटिंग किस तरीके से करनी है वो बहुत जल्द आपको बता दिया जाएगा, ठीक है स्टूडेंट। होप्स हो कि आप लोगों के कोई डाउट नहीं हो। इनकेस कोई डाउट, क्वेश्चन या सजेशंस हैं तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स या Telegram channel पे बोल सकते हैं। So thanks for the watching and best of luck all.